दाऊद खान की ये सारी चीज़ें देख के और इन सब चीज़ों से परेशान होकर AFGANISTAN के कई सारे ग्रुप्स मिलकर एक पार्टी बनाते हैं, People's Democratic Party of Afghanistan, PDPA. ये कम्युनिस्ट पार्टी थी जो यूएसएसआर से इन्फ्लुएंस थी और यूएसएसआर भी ऑल ओवर वर्ल्ड में उस पर्टिकुलर टाइम पे कम्युनिस्ट पार्टी को हर तरीके से सपोर्ट करता था। तो पीडीपीए को भी रशिया से सपोर्ट मिला और जब AFGANISTAN की इकोनॉमिक कंडीशन खराब हुई, बेरोजगारी बढ़ने लगी, तो पीडीपीए और पॉपुलर होती गई। ये चीज दाऊद खान को भी समझ में आई तो उन्होंने पीडीपीए को दबाने की कोशिश की और पीडीपी के एक बहुत ही बड़े लीडर मीर अकबर खैबर को भी मरवा दिया उन्होंने। पीडीपीए जो पार्टी थी, इनके लोगों को जेल में डालना शुरू कर दिया गया और इसके बाद जगह जगह पे प्रोटेस्ट शुरू हो गए। दाऊद खान के कंट्रोल से सारी चीजें बाहर जाने लगी और पीडीपीए जो पार्टी थी उसको दाऊद गवर्नमेंट के कुछ बड़े मिलिट्री ऑफिसर्स भी सपोर्ट कर रहे थे, जिसकी वजह से पीडीपीए पूरे AFGANISTAN में बहुत ही पावरफुल हो गई थी। और इसके बाद डेट आती है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1978। इस डेट को दाऊद खान और उनकी फैमिली को मार दिया जाता है। फिर से तख्ता पलट होता है और पीडीपीए AFGANISTAN में कंट्रोल ले लेती है। नूर मोहम्मद तराकी AFGANISTAN के प्रेसिडेंट बनते हैं। नूर मोहम्मद यूएसएसआर के फेवरेट थे क्योंकि वो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को काफी सपोर्ट करते थे। जैसे कम्युनिस्ट किसी गॉड को नहीं मानते थे, तो नूर भी इस आइडियोलॉजी को प्रोपोगेट करते थे। नूर मोहम्मद के आते ही AFGANISTAN के अंदर बहुत ही बड़े-बड़े चेंजेस होते हैं। AFGANISTAN एक मुस्लिम कंट्री है और वहां पे नूर ने मॉडर्नाइजेशन और सेकुलरिज्म स्टार्ट किया। फीमेल्स को एजुकेशन अलाउड हुई, फीमेल्स ओपनली रोड पे भी घूम सकती थी, फैशन कर सकती थी, गाड़ी चला सकती थी। ये जो फुटेज आप अभी देख रहे थे ये सारी सारी उस टाइम की ओरिजिनल फुटेज है। इस पर्टिकुलर टाइम में नूर ने AFGANISTAN के अंदर एजुकेशन कंपलसरी कर दी, सिलेबस में से रिलीजियस एजुकेशन को हटा दिया, मैरिज की मिनिमम एज बढ़ा दी, जबरदस्ती जो मैरिज की जाती थी उसको बैन कर दिया, वर्कफोर्स और पॉलिटिक्स में वुमेन का पार्टिसिपेशन बढ़ाने की बात की, रिलीजियस लीडर का जो इन्फ्लुएंस था उसको कम कर दिया और रिलीजन का पब्लिक डिस्प्ले तक बंद कर दिया। नूर यहां पे भी रुकते नहीं है, यूएसएसआर के इन्फ्लुएंस में आके वो लैंड रिफॉर्म भी लेके आते हैं, जिसमें यह था कि जिन लोगों के पास जमीन ज्यादा है वो उनको देंगे जिनके पास जमीन कम है, और लोगों में इक्वालिटी के लिए जो डेट था एग्रीकल्चर को लेके वो भी उन्होंने माफ कर दिया। ये सारी चीजें जो नूर कर रहे थे, इसकी वजह से नूर मोहम्मद गवर्नमेंट के अपोज में जो जो लोग थे वो कहने लगे कि गवर्नमेंट तो ट्रेडिशनल अफगान वैल्यूज को सीधे सीधे चैलेंज कर रही है और एक तरह से यूएसएसआर की चमचागिरी कर रही है। अब ये सारी चीजें देख के AFGANISTAN के जो बड़े लैंड ओनर्स थे, ट्रेडिशनल लोग थे और रिलीजियस लीडर थे, वो गवर्नमेंट का अपोज करने लगते हैं। गवर्नमेंट ने इन लोगों को अपनी पूरी पावर से दबाने की कोशिश भी की। लड़ाई काफी बड़ी और AFGANISTAN के अलग-अलग इलाकों में लोगों ने गवर्नमेंट के खिलाफ हथियार उठा लिए। इस लड़ाई को AFGANISTAN में कहा जाने लगा कि ये लड़ाई इस्लाम को डिफेंड करने की लड़ाई है और जो ये छोटे-छोटे ग्रुप्स गवर्नमेंट के खिलाफ अपने एरिया में लड़ाई लड़ रहे थे इनको मुजाहिदीन बोला जाने लगा। बाय डेफिनेशन मुजाहिदीन उनको बोला जाता है जो इस्लाम को डिफेंड करने के लिए लड़ाई लड़ते हैं। अच्छा, एक चीज याद रखिएगा जो अभी आप आगे रिलेट कर पाओगे कि मुजाहिदीन कोई एक ग्रुप नहीं था, बल्कि अलग-अलग इलाकों में गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले ग्रुप्स थे, जिनमें से कुछ को इस्लामिक स्कॉलर्स लीड कर रहे थे, कुछ को लोकल लीडर्स और कुछ को स्टूडेंट्स लीड कर रहे थे। तो इन सब ग्रुप्स को कलेक्टिवली मुजाहिदीन बोला जाने लगा। ये चीज ध्यान में रखिएगा क्योंकि आगे आपको समझने में आसानी होगी।
इन मुजाहिदीन के साथ ट्राइबल लीडर्स और मिलिट्री के भी कुछ लोग जुड़ गए थे। सबका कॉमन एम था पीडीपीए कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को गिराना। पीडीपीए कम्युनिस्ट गवर्नमेंट में नूर मोहम्मद तारिकी पीएम थे और हफीजुल्लाह अमीन ये फॉरेन मिनिस्टर और डेप्यूटी पीएम थे।